अधिक निराशा जीवन को डामाडोल करती है और अधिक अहंकार सत्य से दूर ले जाती है, अपनत्व से दूर ले जाती है, अपनों से दूर ले जाती है। अपने, अपना कौन है, हितैषी कौन है, पराया कौन है, ये भान भूल जाता है आदमी अधिक अहंकार में, और वहीं झुकता है जहां उसका अहित होता है। तो ना अधिक निराश होइए, ना अधिक अभिमानी बनिए। जीवन को सही रास्ते पर बैलेंस्ड बनाकर चलिए। दो चीज़ें सदैव याद रखने जैसी होती है कि जब आप अपने गुणों को देखकर फूल जाओ या आपके गुणों को देखकर आपको अहंकार आए, तो सर्वश्रेष्ठ गुणवान से गुणवान व्यक्तियों को देखो, और सबसे गुणवान कौन है? परमात्मा है। उसे देखोगे, अपने आप को उससे छोटा पाओगे। और जब अति निराशा और अति दुर्बलता आए, निराश हो जाओ, तो अपने से अभावग्रस्त लोगों को देखो, वो जी रहे हैं ना, आपसे भी अधिक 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 अभाव में जी रहे हैं, फिर भी प्रसन्न है। आप निराश क्यों होते हो? यदि आपका चित्त अधिक अति निराशा में जा रहा है तो आपसे भी अधिक अभावग्रस्त लोगों को देखकर आशावादी बनो। यदि आपका चित्त अति अहंकार में हो रहा है तो सर्वश्रेष्ठ परमात्मा के गुणों का चिंतन करो। उसके आगे तो आपके गुण कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, नगण्य है। तो अहंकार में गुणों से गुणवान परमात्मा का चिंतन करो। जब अहंकार आने लगे, उसके आगे कुछ नहीं। आप कुछ कुछ पानी भरते हो, करुणाशील, उदार, जिस जिस चीज का अभिमान आए परमात्मा के सर्वश्रेष्ठ गुणों का चिंतन करो, अहंकार जाता रहेगा। अधिक निराशा आए तो अपने से भी उन हीन व्यक्तियों को देखो जिनके पास कुछ नहीं, फिर भी प्रसन्न है। अभी भी हॉस्पिटल में इतने इतने लोग हैं, सड़ रहे हैं, पच रहे हैं बेचारे, कोई एक्सीडेंट में, कोई जलकर लोग चिल्ला रहे हैं। हमारे पास सब कुछ है। ऐसे लोग भी हैं जिनको एक समय भोजन मिलता है, दूसरे समय पता नहीं मिलने वाला है कि नहीं। हमें मिलता है, दो समय भोजन कर रहे हैं हम, आराम से कर रहे हैं, दो समय भोजन मिल रहा है, रहने को छत मिल रही है, कपड़े मिल रहे हैं, और सबसे ज़्यादा से ज़्यादा परमात्मा ने गुरु रूप में हमें स्नेह और प्यार देने वाला दिया है। हम कम धनवान हैं क्या? निराशा किस बात की? तो जब अधिक निराशा आ जाए तो अपने से अधिक अभावग्रस्त लोगों को देखो, और जब अधिक अभिमान आ जाए तो सर्वश्रेष्ठ परमात्मा के गुणों को देखो। दोनों से बच जाओ, क्योंकि अधिक निराशा जीवन को डामाडोल करती है और अधिक अहंकार सत्य से दूर ले जाती है।
अपनत्व से दूर ले जाती है, अपनों से दूर ले जाती है। अपने, अपना कौन है, हितैषी कौन है, पराया कौन है, ये भान भूल जाता है आदमी अधिक अहंकार में, और वहीं झुकता है जहां उसका अहित होता है। अहंकार गिराता है, अधिक निराशा दुर्बल बनाती है। तो ना अधिक निराश होइए, ना अधिक अभिमानी बनिए। जीवन को सही रास्ते पर बैलेंस्ड बनाकर चलिए, उन्नति होता है। तो जब निराशा आए तो किसको देखना चाहिए? अभावग्रस्त लोगों को, अपने से ऐसे दुर्बल व्यक्तियों को देखना चाहिए जिनके पास कुछ भी नहीं है, फिर भी वो प्रसन्नचित्त है। शबरी के पास कुछ नहीं था, ram थे। ऐसे ऐसे लोगों को हम जानते हैं, कैसे कैसे बेचारे लोग अपना जीवन यापन करते हैं, देखकर अपने को करुणा आ जाती है। ऐसे ऐसे लोग बेचारे गांव में लोगों को पता नहीं है कुछ, किसी ने जमीन हड़प ली, किसी ने कुछ कर लिया। 101 वर्ष की बूढ़ी माता जी अपने पोतों को, छोटे छोटे पोतों को पालती है। कैसे माता पिता दोनों, एक को हैजे की बीमारी हो गई मर गया, दूसरे को सांप ने काट लिया मर गया। अब वो बूढ़ी सी माई 101 साल की, अपना भंडारा होता है, पाँच पाँच किलो ढाई ढाई किलो चावल लेने के लिए 10 किलोमीटर चल के आती है। ऐसे ऐसे लोग हैं, क्या बताएं आपको। ऐसा तो हमको नहीं करना पड़ता है, घर बैठे मिलता है। ऐसे लोगों को देखो, करुणा उपजती है। केवल वो ढाई किलो चावल लेने के लिए 10 किलोमीटर चल के आती, और वो ढाई किलो चावल, ढाई किलो चावल, ढाई किलो आटा, कुल मिला के 8-10 किलो का सामान लेने के लिए वो औरत 101 साल की अपने घर से चल के आती है। सुबह से निकलती है तब 12 बजे पहुंचती है, क्योंकि वृद्धा है, चल नहीं सकती, देश इतने से रास्ते में 10-15 बार बैठना पड़ता है। कैसे कैसे लोग हैं, फिर भी उनको इतना सा मिलता है तो वो खुश हो जाते हैं, भगवान आपका भला करेगा। करुणा, दया, प्रेम, उनको देखकर प्रेम आता है, करुणा सहज उत्पन्न होती है। और हमारे पास सब कुछ है फिर भी फरियाद नहीं जाती। जितना जिसको अधिक सुविधा है ना, जितना जिसका अधिक ख्याल रखा जाता है, उतना ही वो ज्यादा बदमाशी करता है मन। जिसके पास कुछ है ही नहीं, वो थोड़ा भी मिलता है तो प्रसन्न होता है। यह हकीकत है, ये मानव मन का सहज स्वभाव है। जिसको ज्यादा मिलता है वो ज्यादा सिर चढ़ता है, जिसको नहीं मिलता वो ठीक रहता है। ऐसे ऐसे लोग हैं। तो कैसे हम पूछते हैं कभी कभी फिर ऐसे लोगों को देख के कि आप कैसे घर चलाते हो? बोले कुछ नहीं, ऐसे काम करते। 101 साल की बूढ़ी औरत क्या काम करेगी बताओ।
फिर भी लोगों के घर में काम करने जाती है, बर्तन मांजने जाती है। एक घर का काम करेगी तो दो सौ, चार सौ रुपये मिल जाते हैं, गुजारा चलता है। चूल्हे पे खाना बनाती हैं। तो मैं कहा, आपको दिखता कैसे? बोले, फिर आधा कच्चा कच्चे पक्का बना लेते। कैसे कैसे लोग। और जिसके पास अति वो है, वो भोग विषयों से ऊपर नहीं आते, दुरुपयोग करते हैं साधन का, धन का, यौवन का, रूप का। उनके पास तो बेचारों के पास दुरुपयोग करने के लिए समय ही नहीं है, वो अपना पेट पालने से ही ऊपर नहीं आते। तो कहीं कहीं तो अति विषमता देखने को मिलती है, ऐसे ऐसे लोग देखने को मिलते हैं। उनकी जगह पर आप लोग, मतलब ये कहो कि आप राजा हो, ऐसे रहते हो। दो वक्त की रोटी मिलती है, रहने को छत मिलती है, मान मिलता है, जैसा चाहो वैसा कर सकते हो। उनको तो मजबूरी है बेचारों को, ऐसे ऐसे लोग हैं। एक और औरत मिली थी, परदादी हो गई, पांचवी पीढ़ी, पांचवी पीढ़ी और नीचे वाली सारों चारों पीढ़ी मर गई, वो अकेली जिंदा है। भूकंप फुकंप कुछ आया था, सब दब मरे, वो अकेली जिंदा थी। हैं, वो भी 102 103 साल की। वो क्या कर रही थी? भैंस धो रही थी। तो जिसको अभाव है ना, उसको सामर्थ्य मिल जाता, और जिसके पास सब है उसका सामर्थ्य जाता रहता। वो अपने बल पे खड़ा होना सीख जाता है। उसकी आंखों में देखो कोई सेवा करने वाला नहीं है, आंखों में देखो सूनी सूनी आंखें, कोई अपना कहने वाला नहीं। इस उम्र में वो एक पानी का गिलास भर के देने वाला कोई नहीं, फिर भी आप उसके चित्त की प्रसन्नता देखो। मैं कहा क्या करती है? बोले कुछ नहीं, दूध धोती हूँ, दो टाइम पीती हूँ, मस्त रहती हूँ, अटी कटी थी। मैं कहा ऐसे संभल जाती भैंसे वैसे? बोले हाँ सब संभल जाती हो यार, सब संभाल लेता, उल्टा अच्छा संभलता है। जब बहुएं वहुएं थी तो बहुत बोलना पड़ता था, भाई ऐसा करो, जी जलता था, अब जी नहीं जलता है। ऐसे लोगों को जीना आ जाता है। और हमारे पास सब कुछ है फिर भी फरियाद होती है, देखो फलाना ऐसा नहीं, आज तो ऐसा, आज तो दर्शन हुए तो नजर ही नहीं पड़ी। फरियाद बनाने के लिए गुरु भी नहीं छूटते, महापुरुष भी नहीं छूटते, ऐसी फरियाद होती है आदमी। और जिनके पास कुछ नहीं बेचारे, वो प्रसन्न रहते, क्या करें, रहने के अलावा चारा भी नहीं। जिंदगी जीवन जीना सिखा देती है।
तो आप जब फरियादात्मक विचारों में हो तो अपने से कनिष्ठ पुरुषों को देखो, अपने से अभावग्रस्त लोगों को देखो, उससे आप ज़्यादा सुखी हो, फरियाद नहीं होगी। अति अहंकार आ जाए तो परमात्मा को देखो, उससे बढ़कर कोई गुणवान नहीं हो सकता। आपके गुण तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। गुण है क्या आप में? कुछ नहीं। गुणों का अभिमानी गुणों को मार डालता है, खत्म कर देता है। नम्र व्यक्ति जितना सफल हो सकता है ना, उतना अहंकारी व्यक्ति काटा जा सकता है। रावण मारा गया, शबरी पूजी गई, नम्रता और अहंकार का प्रतीक है। अहंकार तो किसी को भी पसंद नहीं, इंसान से लेकर भगवान तक। अहंकार का त्याग करना ही श्रेष्ठ होता है।